Alright, so very very good morning to all of you. फिर से एक बार मैं mitul mehta आप सबका आज के इस सेशन के अंदर हार्दिक स्वागत करना चाहता हूँ। स्क्रिप्ट सिलेक्शन, आज पूरे दिन हम इसी टॉपिक के ऊपर हम डिस्कशन करने वाले हैं। स्क्रिप्ट सिलेक्शन अपने आप में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और I would say एक ऐसा टॉपिक है कि जिसके ऊपर जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस, मेहनत, सीखने समझने की कोशिश करोगे उतनी ही आपके जो रिजल्ट्स हैं वो इंक्रीज हो जाते हैं। Now in a very simple word में बताऊं तो स्क्रिप्ट सिलेक्शन ये दिखने में एक छोटा टॉपिक है बट अपने आप में एक बहुत ही बड़ा वाइड और विशाल टॉपिक है। अगर आपका प्रेफरेंस अगर आपको पता नहीं है तो आपके स्क्रिप्ट सिलेक्शन गलत हो जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए if I am a long term investor, alright, और लॉन्ग टर्म investment करने के लिए मैं मान लीजिए एक ऐसा स्टॉक फॉर एग्जांपल पेटीएम या जोमेटो के अंदर एंट्री ले लेता हूँ जस्ट because के वो स्टॉक अभी अच्छा कर रहा है, उसके अंदर एक ब्रेकआउट है, बट स्टिल ये मेरा स्क्रिप्ट सिलेक्शन गलत हो जाएगा। तो scrip selection is very much dependent on the way you are trading, on the way of your approach. तो आज इस सेशन के अंदर मैं मेजरली हमारे जो तीन अप्रोच होते हैं, या तो हम लॉन्ग टर्म के लिए प्ले करेंगे, या तो हम शॉर्ट टर्म के लिए प्ले करेंगे, या तो हम मोमेंटम के लिए प्ले करेंगे। ये तीनों के ऊपर हम डिस्कशन करने वाले हैं। ये जो सेशन है ये दो पार्ट के अंदर होने वाला है। पहला पार्ट आज होगा, सेकंड पार्ट अगले संडे होगा, और एक पार्ट मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ केस स्टडी के लिए मैं यहाँ पे रखना चाहता हूँ। So if you guys are interested in case study then just write C S in a comment section so that मुझे पता चले कि हाँ आप लोग केस स्टडी वाला एक जो सेशन है वो चाहते हैं और उसके लिए आप एक्साइटेड हैं। ऑलराइट, सो अभी के लिए Uh, let me just start the session, but before I start the session I just want to know from all of you that are you all sitting with a pen and paper or not? क्या आप सारे लोग पेन और पेपर लेके बैठे हैं? Please help me in a comment section by saying yes और नो, जिससे मुझे पता चले। राइट, और एक चीज़, uh, हमने एक चीज़ सोची है और इसके ऊपर मैं आपका you know opinion में चाहता हूँ कि uh, देखो YouTube it's it's completely filled with lot of informations और उस इंफॉर्मेशन को you know catch करना, कंपाइल करना कई बार मुश्किल हो जाता है। तो हमने क्या देखा और हमने इसको किस तरीके से देखा कि क्यों ना एक छोटा सा क्विज, जैसे कौन बनेगा करोड़पति होता है, वैसे एक छोटा सा क्विज, एक सिंपल क्वेश्चन, उसके तीन ऑप्शंस और उसके एक यूट्यूब के शॉर्ट्स बनाए जाए, हार्डली थर्टी सेकेंड्स का शॉर्ट वीडियो बनाया जाए। ऑलराइट, और उस वीडियो में आप अटेम्प्ट करो कि ये uh, जो क्वेश्चन पूछा गया है वो आंसर सही है या नहीं। तो क्या आप इस क्विज में भी इंटरेस्टेड है या नहीं? Alright, you can just write Q in a comment section if you guys are interested, जिससे मुझे भी पता चले कि हाँ आप लोग भी इंटरेस्टेड हो इस तरीके के इनिशिएटिव के लिए। Alright, thank you so much for all your beautiful comments and thank you so much for joining. Let me just try to uh, share my computer screen and आज के इस सेशन की जो है हम शुरुआत यहाँ पे करते हैं। सो, जैसे मैंने बताया, we are completely focusing on the three important scrip selection method. सबसे पहले हम लॉन्ग टर्म, फिर शॉर्ट टर्म एंड फिर मोमेंटम ट्रेडिंग में हम जाएंगे। Alright, so let's first go into the long term. देखो uh, सबसे पहले लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म, इसको थोड़ा सा आप अच्छे तरीके से आपको समझना पड़ेगा।
सी लॉन्ग टर्म जो है ये आपकी मदद करेगा for a one simple purpose, that is called a wealth creation. Alright, अब जो शॉर्ट टर्म है that is going to help you in increase your ROI. आपका जो आरओआई है उसको इंक्रीज करने में शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग या शॉर्ट टर्म investment, जो भी आप, आपका जो व्यू है या आपका जो अप्रोच है उसमें आपकी शॉर्ट टर्म मदद करेगा। एंड मोमेंटम ट्रेडिंग जो है, alright, it will just give you, you know, एक यू नो फन, ऑलराइट, क्योंकि मोमेंटम ट्रेडिंग से, uh, यू नो आपका कैपिटल नहीं बनता। हाँ, आप ये कर सकते हो कि मोमेंटम ट्रेडिंग करके एक अगर कोई इनकम अगर आपकी जो जनरेट हो जाती है, ऑलराइट, या अगर आप पैसे कमा पाते हो तो इस इनकम का आगे आप पर्पस, uh, आपका जो हो सकता है वो है wealth क्रिएशन, ऑलराइट। लेकिन बहुत सारे लोग, मैं ये चीज़ मैं क्लेरिफाई मैं यहीं पे मैं कर दूं, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि सर मैं जॉब छोड़ना चाहता हूँ, मैं बिजनेस में परेशान हूँ और इसके लिए मैं stock market के अंदर आना चाहता हूँ। बेशक आपके लिए, अ, stock market एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है, लेकिन उसको रिप्लेस करने के बारे में मत सोचिए, मैं उसके पक्ष में नहीं हूँ। जॉब छोड़ के, बिजनेस छोड़ के, जो एग्जिस्टिंग एस्टेब्लिशमेंट जिसके अंदर आपने 10, 15, 20 साल दिए होंगे उसको छोड़ के आप stock market में आए, ये ज़रूरी नहीं है। And now we are living in a era of a technology. अभी आपको stock market में पैसे कमाने के लिए समय देने की ज़रूरत नहीं है, आपको यू नो, अ, अ, अपना जॉब बिजनेस आपको छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए मोमेंटम ट्रेडिंग जो आप करोगे that will give you fun, that will give you a quick money. Alright, so momentum trading को हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, momentum trading that is for a quick money. तो क्विक मनी चाहिए तो मोमेंटम ट्रेडिंग आपकी मदद कर सकता है। मोमेंटम ट्रेडिंग के अंदर बेसिकली आप कह सकते हो कि भाई एफ एंड ओ ट्रेडिंग ही आता है, क्योंकि मोमेंटम ट्रेडिंग इक्विटी के अंदर करना, आ, मेरे हिसाब से इतना सही तो नहीं होगा, आ, क्योंकि आपके कैपिटल और आपका जो, आ, यू नो, आ, पर्पस है वो फिर सॉल्व नहीं होगा। सो, अगर आप सिर्फ एफ एंड ओ करना चाहते हैं, फोकस ऑन आपका मोमेंटम। अगर आप लॉन्ग टर्म wealth क्रिएट करना चाहते हैं तो फिर आप लॉन्ग टर्म, अच्छा लॉन्ग टर्म में भी बहुत सारे लोग का ये कंफ्यूजन है कि अगर लॉन्ग टर्म करेंगे तो क्या एफ एंड ओ नहीं कर सकते। एफ एंड ओ के अंदर भी there are a lot of methods और स्ट्रैटेजी अवेलेबल जिसका इस्तेमाल करके आप लॉन्ग टर्म में भी एफ एंड ओ का सेगमेंट इस्तेमाल करके wealth क्रिएशन आप कर सकते हो। ये भी बहुत सारे मेथड्स अवेलेबल हैं। सो बेसिकली हम एक चीज़ के ऊपर कंफ्यूज हो जाते हैं और वो है हमारा सेगमेंट। ऑलराइट, अ, जैसे मैं यूट्यूब, जैसे आप लोग यूट्यूब देखते हो, मैं भी यूट्यूब देखता हूँ। यूट्यूब के अंदर ऐड बहुत सारे चलती हैं। अब ये जो ऐड आती हैं उसमें स्पेशली फोकस किया जाता है कि ऑप्शन सीखो, ऑलराइट, ऑप्शन को अच्छी तरीके से सीखो, ऑप्शन की ये स्ट्रेटेजी सीखो, वो सीखो। But we have to understand कि ऑप्शन जो है ये एक सेगमेंट का पार्ट है। Alright, of and F and O जो है ये एक सेगमेंट है। जैसे हमारे stock market में दो सेगमेंट है, एक है हमारा एफ एंड ओ, ऑलराइट, और दूसरा हमारा जो सेगमेंट है वो है इक्विटी।
अब देखो, जब तक आपका लॉन्ग टर्म ट्रेंड या शॉर्ट टर्म ट्रेंड या मोमेंटम ट्रेंड, ऑलराइट, ये अगर आपका डिफाइन नहीं है तो ये डिफाइन आपका नहीं हो सकता। और ये तीनों चीज़ें डिफाइन आपकी तब हो सकती है जब stock market में जो आपका गोल है वो हंड्रेड परसेंट फिक्स है। आप जानते हो कि आप stock market में क्यों आए हो। तो एक्चुअल में हमारी जो गंगा है ये उल्टी बह रही है। हम पहले क्या सीखते हैं, ऑप्शन सीखते हैं, फिर हम ऑप्शन सीखने के बाद देखते हैं कि नहीं यार इसमें तो मज़ा नहीं आ रहा है, एक काम करते हैं कोई अच्छा यहाँ पे स्टॉक हम इक्विटी में परचेस कर लेते हैं, मल्टी बैगर, ऑलराइट, एक का दस हो गया, दस का बीस हो गया, इस तरीके के स्टॉक। तो हम फंस जाते हैं, हम ये उल्टी चीज़ में फंस जाते हैं। Now my first question to all of you is, क्या आपका आज इस सेशन में जब आप यहाँ पे मेरे साथ जुड़े हो, आपका गोल क्या फिक्स है? आप stock market में क्यों आए हो? क्या आपके दिल की गहराई में आपको ये पता है? अगर हाँ तो आप लिखो दस, एंड अगर आपको पता है कि नहीं मैं इतना श्योर नहीं हूँ तो कितना श्योर हो? क्या आप थर्टी परसेंट श्योर हो तो लिखो तीन, अगर आप वन परसेंट श्योर हो कि तो जस्ट लिखो वन। या अगर आपको यही पता नहीं है कि भाई हम क्यों कमा, क्यों stock market में आए हैं, एक चीज़ मैं बता दूँ, जो आपका गोल है it can not be earning money, ये अर्निंग मनी नहीं हो सकता, because money is a by product, alright. मान लीजिए अगर आप जॉब कर रहे हो तो हर महीने के अंत में आपको जो सैलरी मिलती है that is the by product, alright. आप no doubt you need a money, लेकिन आप करते हो काम, काम करोगे तो पैसा ऑटोमेटिक मिलेगा। तो stock market में goal can not be money, alright. आप क्या चाहते हो? जैसे मेरा stock market में जो पर्पस है वो बहुत क्लियर है, पैसिव इनकम चाहिए, बिना मेहनत का पैसा चाहिए। मैं सोता रहूँ, मैं घूमता रहूँ, मैं फिरता रहूँ, मैं इधर हूँ, मैं हाजिर भी नहा नहीं भी दूँ, ऑलराइट, मैं अटेंडेंस अगर ना भी दूं, मैं अगर कुछ चेक ना करूं, मैं कुछ ट्रेड ना करूं, तो भी मेरा जो पैसा है वो बनना चाहिए। It could be in a way of trading, it could be in a way of algo, it could be in a way of anything, alright, but ये मेरा पर्पस है। तो it is up to you that क्या सबसे पहले आप ये जानते हो कि आपका जो गोल है वो क्या है। आपका goal is very very much important, क्योंकि बिना गोल का you know जिस, जिस तरीके से कह-, कहते हैं कि आप जिस भी प्रभु भगवान धर्म में मानते हो, आ, हमारे धर्म में कहा जाता है कि एक ध्येय बिना, एक लक्ष्य बिना का जीवन जो है वो बेकार का है। बिल्कुल इसी तरीके से एक ध्येय बिना, एक लक्ष्य बिना का जो investment है stock market में, ये शायद आपको तरक्की ना दे पाए। Alright, so today let's talk about a long term. Alright, सबसे पहले तो हम लॉन्ग टर्म के बारे में देखेंगे एंड लॉन्ग टर्म के अंदर हम किस तरीके से wealth क्रिएट कर सके। ऑलराइट, wealth क्रिएट करने के लिए long term is the best. Alright, एक आपको, अ, सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए बड़ा पैसा, बड़ा कैपिटल, आपके बड़े सपने हैं, बड़ा गाड़ी, घर, बंगला, उसके लिए long term is the best. Alright, so let's first talk about the आपका लॉन्ग टर्म का, अ, ट्रेडिंग के बारे में। So let me just focus on this. Alright, so there are three major approach जिसका इस्तेमाल करके आप stock market के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए स्क्रिप सिलेक्शन कर सकते हो। ऑलराइट, सबसे पहले तो आप ये जान लो कि जितने भी हमारे stocks हैं इन एन एस ई, और you can call it like a in a BSE. Alright, ये जितने भी स्टॉक है इसको मेजरली आप एक कैटेगरी के अंदर आप डिवाइड कर सकते हो। क्या ये जो स्टॉक है ये ग्रोथ वाले हैं, ऑलराइट, क्या ये जो स्टॉक है ये डिविडेंड यील्ड वाले स्टॉक हैं, ऑलराइट, क्या ये जो स्टॉक है ये स्लो रिटर्न वाले जो स्टॉक है इस कैटेगरी के अंदर आते हैं, या फिर कुछ स्टॉक ऐसे होते हैं कि it is it it is good for nothing. Alright, you can say like G for N, good for nothing, मतलब ये है या नहीं है, ये क्या कर रहे हैं पता नहीं। ऑलराइट, हाँ, आप इसमें स्विंग कर सकते हो, स्विंग ट्रेडिंग आप करके पैसा बना सकते हो, लेकिन स्टॉक का मकसद क्या है, स्टॉक का ध्येय क्या है पता नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ ग्रोथ वाला स्टॉक, तो ग्रोथ वाले स्टॉक में यू कैन से लाइक आपका H D F C bank, आपका रिलायंस इंडस्ट्रीज, ऑलराइट, ये जितने भी आपके स्टॉक हैं जो हर साल ईयर ऑन ईयर आपको रिटर्न देते हैं, बेसिकली ऐसे स्टॉक जो ईयर ऑन ईयर आपको रिटर्न देते हो उसे ग्रोथ वाले स्टॉक कहते हैं। डिविडेंड वाले स्टॉक यानी क्या, आपका जो बी एच ई एल हो गया, आपका जो एन टी पी सी हो गया, आपका जो एन एम डी सी हो गया, ऑलराइट, फिर आपका पी एफ सी यहाँ पे हो गया, ऑलराइट, फिर आपका पी टी सी यहाँ पे हो गया। All this are the dividend paying stock. Alright, अब ये डिविडेंड पेइंग स्टॉक जो है अगर ये आपको ईयर ऑन ईयर रिटर्न दें तो ये आप कह सकते हो कि it is like a Diwali का बोनस। ऑलराइट, तो ये ये फ़र्क को आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा कि स्टॉक की कैटेगरी को समझो। ऑलराइट, जैसे ही हमने स्टॉक की कैटेगरी को समझ लिया हमारा स्क्रिप्ट सिलेक्शन और आसान हो जाएगा। ऑलराइट, सबसे पहले देखो it is very very much important कि सबसे पहले आप ये जानो कि आपका गोल क्या है। गोल जैसे ही जान लोगे आप ये you know types of stocks अगर आप ये आप जान लोगे तो आपका स्क्रिप्ट सिलेक्शन ऑलराइट ये ऑटोमेटिकली आसान हो जाएगा, ये बिल्कुल आसान हो जाएगा। क्योंकि if if I consider let's say Nifty 100, Nifty 100 में से ग्रोथ वाले जो स्टॉक है ये आपको मिलेंगे let's say hardly 20 to 30 percent. Alright, 20 से 30 स्टॉक आपको मिलेंगे जो ग्रोथ वाले हैं। और जब आप जानते हो कि ये स्टॉक मेरा ग्रोथ वाला है, 20 से 30 परसेंट ही हम मेरा ग्रोथ वाला है, तो आपके लिए काम आसान हो जाएगा ना, क्योंकि जो आपको होमवर्क करना है, जो एनालिसिस करना है, जो स्क्रिप्ट सिलेक्शन करना है, जो मेहनत करनी है, जो चार्ट देखना है या फंडामेंटल देखना है, आपको जो भी देखना है ये सिर्फ और सिर्फ आपको इन्हीं स्टॉक के अंदर आपको देखना है। Alright, clear, just write clear in a comment section everyone. तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस सेशन के अंदर आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आप एक्टिव रहेंगे, जो सवाल पूछे जा रहे हैं आपसे उसे जवाब देंगे, क्योंकि जितने ज़्यादा आप कमेंट करोगे ना उतना ही ज़्यादा मेरा एक्साइटमेंट लेवल यहाँ पे बढ़ेगा और उतना ही ज़्यादा थोड़ा सा मुझे अंदर से ऐसा होगा कि let me just do something more for you. Alright, so make sure that you are commenting, you are replying. Alright, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए अभी जो मेरा फोकस है that is on growth. Alright, अब देखो लॉन्ग टर्म में क्या है, डिविडेंड जो है ना ये सुनने में काफ़ी अच्छा लगता है, बट डिविडेंड मैं चाहूँगा कि आप इसके ऊपर फोकस लॉन्ग टर्म में ना करें। ऑलराइट, अगर आपको डिविडेंड कमाना है focus on short term. Alright, मान लीजिए कोई अच्छा स्टॉक है, जैसे मान लीजिए ये सारे आपके जो डिविडेंड पेइंग stocks हैं, ऑलराइट, जब कभी भी ये सस्ते मिले तब बाय कर लो। और आपको देखो हर क्वार्टरली डिविडेंड का अनाउंसमेंट हो सकता है किसी भी हर क्वार्टर के एंड में, तो आप ये कौन सा महीना होता है जब आपके क्वार्टरली एंड के रिजल्ट्स आते हैं या ई जी एम के अनाउंसमेंट वगैरह आते हैं, उस समय को आप देख लीजिए। उस समय के पहले जब भी स्टॉक सस्ता मिले तब बाय करो और बाय करके डिविडेंड भी ले जाओ और प्रॉफिट भी ले जाओ और एग्जिट करो। ऑलराइट, उसको पकड़ के मत रखो और उसमें कोई ट्रेडिंग का कुछ आपका एक व्यू होना चाहिए, बिकॉज सिर्फ और सिर्फ डिविडेंड, देखो कोई भी स्टॉक है ना, डिविडेंड अगर मान लीजिए रिलायंस इंडस्ट्रीज अगर ईयर ऑन ईयर इसका ग्रोथ है लेट्स से टेन परसेंट, ऑलराइट, तो कभी भी आप ये मान के चलिए कि डिविडेंड इस ग्रोथ वाले स्टॉक का जो रिटर्न है उसको सरपास नहीं करेगा, कभी भी नहीं करेगा। ऑलराइट, हाँ, आप इसमें एक चीज़ कर सकते हो कि मान लीजिए कि आपने एक स्टॉक ले लिया फॉर एग्जांपल पीएफसी, ऑलराइट, अब इस स्टॉक ने आपको क्या दिया, इस स्टॉक ने आपको डिविडेंड यहाँ पे दिया। इस डिविडेंड को आप यहाँ पे री इन्वेस्ट अगर आप करोगे, इसी स्टॉक के अंदर करो या किसी में करो, तो now this will become a compounding effect. Alright, तो फिर ये कंपाउंडिंग इफेक्ट के लिए आप ये कर सकते हो। जैसे आप कह सकते हो कि भाई पीएफसी मैंने लिया फॉर एग्जांपल, डिविडेंड मिला, फिर उसमें से जो मुझे री investment करना है, ये जो री investment है इसको मैं ग्रोथ वाले स्टॉक के अंदर करूंगा। Alright, so this could be another method, आप इसको कर सकते हो। ऑलराइट, तो ऐसा कुछ एक आपको इकोसिस्टम बनाना पड़ेगा, ऐसा आपको कोई Trading Strategy आपको प्लान बनाना पड़ेगा, एक ओवरऑल आपका एक स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा कि भाई मैं ऐसे ही मैं काम करूंगा। जैसे मान लीजिए अगर आप जॉब करते हो या बिजनेस करते हो तो आपका एक रूटीन होगा ना कि इतने बजे उठना है, इतने बजे तैयार होना है, फिर पूजा करनी है, फिर मुझे अपने काम के लिए निकलना है, शाम को मैं वापस आऊँगा तो मुझे रास्ते में कुछ शॉपिंग करते हुए जाना है, फिर महीने की जब सैलरी आएगी तो मैं उसमें से ये ये ये, तो all this is planning, right. तो वैसा एक प्रॉपर प्लानिंग आपको stock market में भी चाहिए। Alright, so do you think you have a plan? Please help me in a comment section. अगर आपके पास प्लान है तो आप अपने प्लान को जीरो से दस में कितने नंबर दोगे? पहले आपको पी लिखना है, फिर आपका जो प्लान है वो कितना आपके हिसाब से सक्सेसफुल, मतलब जो आपके गोल है उसमें कितना खरा उतरा है। मान लीजिए कि आपने एक प्लान बनाया लेकिन वो आपके गोल में सिर्फ चालीस प्रतिशत खरा उतर रहा है, तो just write P four in a comment section. आपका जो प्लानिंग है वो कितना आपको रिजल्ट दे रहा है, that is again a question here. क्योंकि अगर आपका प्लानिंग अगर आपको रिजल्ट नहीं दे रहा तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, you just need to find the loophole. Alright, problem क्या है, प्रॉब्लम किस चीज़ में आ रहा है आइडेंटिफाई करो। क्या आपका प्रॉब्लम जो है वो स्टॉक सिलेक्शन के अंदर आ रहा है? ऑलराइट, क्या जो आपका प्रॉब्लम है ये Trading Strategy के रिलेटेड आ रहा है? क्या आपका जो प्रॉब्लम है ये आपको एंट्री या एग्जिट के रिलेटेड आ रहा है? आपका जो प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम एक्चुअल में ये जो प्रॉब्लम है ये किस चीज़ का है, that is more important. Because अगर आपको पता चल गया स्टॉक सिलेक्शन का प्रॉब्लम है तो it is easy for you to work on script selection. Alright, <clears throat> तो कृपा करके इसके ऊपर थोड़ा सा फोकस करो। और जो मैं यहाँ पे कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि एक प्लान होना चाहिए, ऑलराइट, बिकॉज ये जो सेशन मैं कर रहा हूँ इसमें लॉन्ग टर्म में देखो मेथड मैं बता सकता हूँ, लेकिन आपका जो व्यू है वो क्या है ये तो आप ही जानते हो। ऑलराइट, तो देखो ये सवाल मैं इसके लिए पूछ रहा हूँ because based on this question मुझे पता चलेगा कि अगला टॉपिक किसके ऊपर लेना है। जैसे यहाँ पे आप में से बहुत सारे लोग लिख रहे हैं कि प्लान को वो ज़ीरो दे रहे हैं या दो दे रहे हैं या चार नंबर दे रहे हैं या छः नंबर दे रहे हैं। तो अगर मुझे पता है कि भाई if if you need certain help on making a proper plan, एक प्रॉपर ब्लूप्रिंट, ऑलराइट, तो मुझे अगला सेशन किस टॉपिक के ऊपर करना है ये मुझे पता चलेगा। So I request all of you just write P space, आपको अपने प्लान के ऊपर कितना भरोसा है और आपका जो प्लान है उसने आपको कितना रिवॉर्ड दिया है, प्लीज राइट पी स्पेस आपका आंसर। ऑलराइट, तो चलो सबसे पहले इट इज़ वेरी, देखो एक ये वाला जो अप्रोच है ना, this is a universal approach. Alright, ये अप्रोच मेरा नहीं है, it is universally accepted by the fund houses, by the fund managers, and this is one of the best method जिसका इस्तेमाल अगर आप करोगे तो आप कभी भी पीछे नहीं जाओगे। मतलब ये एक ऐसा मेथड है जो कभी भी आपको गलत इन्फॉर्मेशन दे ही नहीं सकता। ये जो मेथड है ये आपको हंड्रेड परसेंट ट्रांसपेरेंट मेथड देगा। ऑलराइट, आपको कभी भी गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देगा, आपके डिसीजंस को पावरफुल बनाने में मदद करेगा। And the method is called top to bottom approach. तो देखो दो तरीके के technical analysis में मेथड है। ऑलराइट, एक है आपका टॉप टू बॉटम, ऑलराइट, इसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ टॉप टी टू बी यानी टॉप टू बॉटम, एंड दूसरा जो है that is called B to T यानी बॉटम टू टॉप। तो टॉप टू बॉटम में पहले क्या होता है कि आपका जो मेजर इंडेक्स है, ऑलराइट, उसको यहाँ पे देखा जाता है। अब हमारे केस में मेजर इंडेक्स क्या है, हमारा जो निफ्टी है ये हमारा मेजर इंडेक्स है। उसके बाद जो सेकंड देखा जाता है वो है आपका सेक्टर, सेक्टर का इंडेक्स। ऑलराइट, अभी मान लीजिए कि मैं यहाँ पे एनालिसिस कर रहा हूँ फॉर एग्जांपल बैंक का, तो मैं यहाँ पे बैंक को मैं देख लेता हूँ। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट आएगा वो है मेरे टॉप फाइव स्टॉक। ऑलराइट, यानी उस सेक्टर के टॉप फाइव स्टॉक कौन से हैं, जैसे बैंक के अंदर आपका एच डी एफ सी यहाँ पे हो गया, फिर आई सी आई सी आई यहाँ पे आपका यहाँ पे हो गया, फिर यहाँ पे आपका एक्सिस यहाँ पे हो गया, ये प्राइवेट में। वैसे ही आपके पी एस यू में State Bank of India, Punjab National Bank, फिर आपका बैंक ऑफ बड़ौदा। ऑलराइट, तो इस तरीके से आप यहाँ पे पांच स्टॉक आप निकाल सकते हो। फिर इसमें कंपैरिजन करना पड़ेगा और ये कंपैरिजन जब आप करोगे, ऑलराइट, तो इसमें आपको पता चलेगा कि कौन सा स्टॉक जो है ये आउट परफॉर्म कर रहा है, कौन सा जो स्टॉक है ये अंडर परफॉर्म कर रहा है, कौन सा जो स्टॉक है ये सपोर्ट के पास है, कौन सा जो स्टॉक है रेजिस्टेंस के पास है, कहाँ पे ट्रेड करना है कहाँ पे नहीं करना है, ये सारी चीज़ें आपको पता चल सकती हैं। तो ये हो गया हमारा टॉप टू बॉटम, मतलब ऊपर से देखते हुए हम नीचे जा रहे हैं। ऑलराइट, अब बॉटम टू टॉप में क्या होता है कि भाई पहले मैंने स्टॉक देखा, फॉर एग्जांपल एक रैंडमली कोई एक स्टॉक अगर मैं उठा के देख लूँ, फॉर एग्जांपल यहाँ पे इंडसइंड बैंक, ऑलराइट, मैं यहाँ पे सबसे पहले क्या करता हूँ, मैं इंडसइंड बैंक देखता हूँ। अब इस इंडसइंड बैंक को मैं कंपेयर करता हूँ ये टॉप पाँच स्टॉक से, ऑलराइट, जो अभी हमने यहाँ पे निकाले, इससे मैं कंपेयर करता हूँ कि क्या मेरा जो स्टॉक है इस पांच स्टॉक के मुकाबले क्या मुझे ज़्यादा बेहतरीन रिटर्न या आ, मुझे अपॉर्चुनिटी जनरेट कर पा रहा है।
जब मैंने देखा तो इंडसइंड बैंक को फिर मैं कंपेयर करूंगा मेरे बैंक के इंडेक्स के साथ, ऑलराइट, कि भाई मेरा जो बैंक का इंडेक्स है, मान लीजिए मेरा बैंक का इंडेक्स ऐसे जा रहा है तो मेरा इंडसइंड बैंक क्या ऐसे ऐसे जा रहा है या मेरा इंडसइंड बैंक ऐसे ऐसे जा रहा है, ये कंपैरिजन मैं करूंगा। ऑलराइट, ये कंपैरिजन करने से मुझे पता चलेगा कि जो मेरा स्टॉक है ये आउट परफॉर्म कर रहा है या अंडर परफॉर्म कर रहा है। ऑलराइट, सो ये मुझे पता चलेगा, तो based on that I can take decision. और जब मैं बैंक को मैं देखूंगा तो मैं निफ्टी के साथ इसको कंपेयर करूंगा। ऑलराइट, तो यहाँ पे एक हम यहाँ पे केस स्टडी एक करते हैं जिससे आपको ये प्रॉपर आपको पता चले। Alright, so top to bottom में पहले जैसे मैंने बताया, पहले मेजर इंडेक्स जो कि हमारे इस केस में क्या होगा आपका निफ्टी। ऑलराइट, निफ्टी ही यहाँ पे मेजर इंडेक्स एक ही हमारे यहाँ पे है और तो कोई मेजर इंडेक्स है नहीं। अगर आप चाहो तो आप सेंसेक्स के साथ इसको कंपेयर कर सकते हो, but that doesn't make any sense. Alright, तो सेक्टर इंडेक्स हमारे बहुत सारे सेक्टर हैं, जैसे आप ऑटो, फार्मा, जो स्टॉक जो सेक्टर आप लेना चाहते हो आप उसको कर सकते हो। अच्छा, इसमें आप ये भी कर सकते हो कि भाई मुझे तो क्या चाहिए, भाई मुझे स्टॉक से मतलब है, वो स्टॉक बैंक का हो, ऑटो का हो, फार्मा का हो, एफएमसीजी का हो, उससे मुझे कोई मतलब नहीं है। अगर ये आपका अप्रोच है तो पहले क्या देखो, पहले आप निफ्टी देखो, फिर आपके जो सेक्टर है उसमें से जो टॉप आपके सेक्टर है, जैसे आपका auto, pharma, metal, alright, banks, उसके बाद आपका एफएमसीजी, तो ये आपके कुछ मेजर यहाँ पे सेक्टर हो गए। आ, उस हाँ, auto, pharma, metal, banks, FMCG, alright, तो मेजर सारे यहाँ पे आ गए। तो इसमें कंपेयर करोगे इसमें से कौन सा आउट परफॉर्म कर रहा है, कौन सा अंडर परफॉर्म कर रहा है। अच्छा, एक छोटा सा क्विज क्विज करें, चलो। आ, आपके हिसाब से, ऑलराइट, इस, इसको क्विज को अभी ही मैं आंसर मैं कर दूंगा। एक ऐसा सेक्टर जिसने सबसे ज़्यादा तगड़ा रिटर्न दिया हो, ऑलराइट, अपने इतिहास में सबसे ज़्यादा रिटर्न देने वाला इंडेक्स आपके हिसाब से इन चार, इन पांचों में से कौन सा है? ऑटो, फार्मा, मेटल, बैंक या एफएमसीजी, मतलब सबसे ज़्यादा रिटर्न किसने दिया? Alright, please help me in comment section. तो सबसे पहले दो सवाल मैं पूछता हूँ। पहला सवाल यह है कि कौन सा जो इंडेक्स है इसने सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया, एंड दूसरा सवाल ये है कि कौन सा ऐसा सेक्टर है, ऑलराइट, कौन सा ऐसा सेक्टोरल इंडेक्स है जिसने कंसिस्टेंट रिटर्न दिया। ऑलराइट, ओके, आईटी मैंने यहाँ पे नहीं लिखा तो डॉक्टर साहब आईटी को यहाँ पे ऐड कर देते हैं। आईटी भी एक बहुत मेजर सेक्टर है, उसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। तो कौन सा ऐसा सेक्टर है जिसने सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया हो, एंड द सेकंड कौन सा ऐसा सेक्टर है जिसने कंसिस्टेंट रिटर्न दिया हो। ऑलराइट, सो आप, आपका आंसर आप ऐसे लिखो वन, और उसके बाद जैसे अगर आपका आंसर है आईटी तो आप आईटी लिखो, टू में अगर आपको लगता है कि बैंक, ऑलराइट, तो टू बैंक ऐसे आप लिखो। ऑलराइट, जो भी आपका आंसर है आप ऐसे लिखो सो दैट मुझे भी तो पता चले कि आप यहाँ पे लिख क्या रहे हो। ऑलराइट, नंबर के साथ लिखो, आप सिर्फ लिखोगे ऑटो बैंक फार्मा उससे पता नहीं चलेगा। नंबर वन, वन स्पेस फिर आपका आंसर एंड टू स्पेस आपका आंसर। ऑलराइट, सो आप यहाँ पे बहुत सारे आंसर आप लिख रहे हो, take my thumbs up for that. तो चलो अभी हम सीधा आ जाते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और हम यहाँ पे करते हैं एनालिसिस और देखते हैं कौन सा ऐसा सेक्टर है जिसने कंसिस्टेंट हमें रिटर्न दिया है। ऑलराइट, तो देखो मेरे इस तरीके के लेआउट सारे बनाए हुए ही होते हैं, मैं ऑलवेज मैं लेआउट को बना के मैं रखता हूँ सो दैट जब कभी भी एनालिसिस करना हो तो हमारा जो काम है वो आसान हो जाए। ऑलराइट, सो आप में से ओके वन मिनट, मेजरली सारे लोग फार्मा, फार्मा क्या बात है, फार्मा वेरी गुड। ऑलराइट, चलो ओके, तो यहाँ पे देखो मेरे पास फार्मा, अच्छा आईटी मेरे पास नहीं है, let me just add IT Nifty IT. Okay, तो चलो अब हम ये देखते हैं on a monthly time frame that since 2011, क्योंकि 2011 में आखिरी वाला आपका इंडेक्स इंट्रोड्यूस हुआ था, तो उस समय से लेके अब तक सबसे ज़्यादा रिटर्न देने वाला सेक्टर आपका कौन सा है, that is a question. Alright, तो सबसे ज़्यादा रिटर्न अगर किसी एक सेक्टर ने आपको दिया है तो the correct answer is IT. Alright, तो ये वाला जो आप देख रहे हो दिस इज आईटी, इसने जो रिटर्न दिया है दैट इज 513%, 513% का रिटर्न ज़्यादा दिया है। ऑलराइट, टोटल अगर आप देखोगे, अ, नहीं ज़्यादा नहीं दिया, सॉरी, टोटल रिटर्न इसने कितना दिया, 513%। और अगर आप कंसिस्टेंसी में आप जाओगे तो कंसिस्टेंसी के अंदर भी, आ, देखो यहाँ पे थोड़ा सा एक गड़बड़ कर रहा है। सबसे पहले let's, let's remove the dust. तो metal always under performing, always. Alright, देखो मेटल हमेशा नीचे रहा, ये येलो वाला लाइन आप देख पा रहे हो। ऑलराइट, तो पहले चलो उसको हटा देते हैं। फिर ये जो रेड वाला है ना, इसने कभी-कभी अंडर परफॉर्मेंस दिया है। ऑलराइट, ये रेड वाला कौन सा है आपका ऑटो, तो ऑटो को भी साइड में कर देते हैं। फिर ये वाला जो है ये अभी अंडर परफॉर्मेंस दिखा रहा है विच इज़ फार्मा, तो चलो फार्मा को भी साइड में कर देते हैं। अब आपके बचे तीन मेजर, ऑलराइट, एक आपका आईटी, दूसरा आपका एफएमसीजी एंड तीसरा जो है वो है आपका बैंक। तो ये तीन आपके बचे। अब देखो बैंक ने शुरुआती इन दिनों में if you can see bank इतना अच्छा नहीं कर रहे हैं। ऑलराइट, फिर यहाँ पे भी आप देखो कि दूसरे सारे सेक्टर के मुकाबले बैंक ज़्यादा गिरे हैं, इस जगह पे भी बैंक ज़्यादा गिरे, तो बैंक को निकाल दो साइड में। ऑलराइट, बैंक को भी हटा देते हैं। Now you have the two sectors. Alright, और सवाल यह है कि कंसिस्टेंट रिटर्न किसने दिया है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि देखो ये जो है ना, this kind of bull action, alright, it is actually not good.
ग्रोथ वाले में ये देखो कंसिस्टेंस किसे कहते हैं, कंसिस्टेंस, कंसिस्टेंट रिटर्न मिलना किसे कहते हैं, कंसिस्टेंट रिटर्न मिलना इसको कहते हैं। This is called a consistent return. अब ऐसा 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 है, this is not a consistent return. Alright, अब मुझे बताओ कि आपके जो इमोशन है, ऑलराइट, ये कहाँ पे ज़्यादा आपको परेशान करेंगे? क्या ये रेड वाले में आपको परेशान करेंगे या ऑरेंज वाले में? Please write in a comment section, फटाफट लिखो कमेंट सेक्शन में। ऑलराइट, फटाफट लिखो कमेंट सेक्शन में। अगर दो स्टॉक हैं, एक आपका ऑरेंज वाला है, ऑलराइट, जो कि स्टेडी जा रहा है, मान लीजिए कि रोज एक रुपये ही ऊपर जा रहा है, ऑलराइट, अब रेड वाला है किसी दिन दस रुपये ऊपर, किसी दिन सात रुपये नीचे, इस तरीके से जा रहा है। तो इमोशन ज़्यादा परेशान किस में करेंगे, रेड वाले में करेंगे या ऑरेंज वाले में करेंगे? My question is very simple, alright, आपके इमोशन आपको परेशान कहाँ पे करेंगे? ये जो रेड वाली जो लाइन मैंने बनाई उस पे करेंगे या फिर ये ऑरेंज वाली जो मैंने लाइन बनाई उसमें करेंगे? Alright, it's very simple, look at the answers you are giving. Alright, it's very obvious कि जो ऑरेंज वाला है ये स्लो एंड स्टेडी है, ऑलराइट, लेकिन जो रेड वाला है ये आपके हिकअप्स आपको दे रहा है, तो आपके इमोशन ज़्यादा परेशान करेंगे। Now if you are a kind of trader जिसके इमोशन जो है वो कंट्रोल में है, मतलब आपको आप ना ज़्यादा प्रॉफिट पे खुश होते हो, ना आपके स्टॉक के गिरावट में या आपके स्टॉक के फॉल में आपको दुख होता है, ऑलराइट, अगर आप इस तरीके के ट्रेडर हो जिसका नॉलेज लेवल काफ़ी अच्छा है, जिसके कारण से आपके इमोशन आपको परेशान नहीं करते, then you can make easy money. देखो हमारा इंटेंशन क्या है, easy money, you can make easy money in this red वाला, ऑलराइट। क्यों? क्योंकि ये जो रेड वाला है इसके अंदर अवेलेबल है आपके स्विंग्स, ऑलराइट। तो stock market में जो पैसा बनता है ना, दो तरीके से आपका पैसा बनता है, या तो ग्रोथ, ऑलराइट, स्टॉक आपका स्लो एंड स्टेडी धीरे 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 बढ़ता रहे ग्रोथ, ऑलराइट, या one of the best method that is to have a swing, alright. तो अगर आपके इमोशन कंट्रोल में रहते हैं तो फिर आप ऐसे स्टॉक ढूंढिए जहां पे आपको फ्रीक्वेंट एंट्री और एग्जिट की अपॉर्चुनिटी मिले, ऑलराइट। देखो स्ट्रैटेजी तो अभी हम आए नहीं, अभी लोग पूरी दुनिया देखो क्या कहती है, स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजी, अभी हम स्ट्रैटेजी पे नहीं आए, अभी हमारा एंट्री एग्जिट का स्ट्रैटेजी तो आए नहीं, अभी तो हम स्टॉक सिलेक्शन पे हैं। एंड हम स्टॉक सिलेक्शन किस चीज़ के ऊपर कर रहे हैं, हम स्टॉक सिलेक्शन कर रहे हैं based on number one data and number two हमारे इमोशंस, ऑलराइट, क्योंकि stock market में सबसे ज़्यादा परेशान आपको इमोशन करते हैं, alright. Just write E M O in the comment section, do you agree with me, alright. देखो जितने लोगों से मैं मिला हूँ मैंने देखा है कि अगर stock market में किसी एक चीज़ जो हमको सबसे ज़्यादा परेशान करती है ना, दैट इज़ इमोशन। हमारे पास नॉलेज है, एजुकेशन है, एक्सपीरियंस है, पैसा भी है, स्टॉक भी है हमारे पास है, हमारे पास सारे, अ, यू नो ऑप्शंस भी अवेलेबल है, लेकिन फिर भी हमें जितना चाहिए उतना सक्सेस नहीं मिल पाता because of my emotion. Just write E M O if I am right, alright. जितने लोगों से मैं मिला हूँ, one of the biggest problem is emotion, alright. Just write E M O in a comment section everyone.
ऑलराइट, फटाफट से लिखो ईएमओ। ऑलराइट, तो इमोशन के ऊपर अगर आपका कंट्रोल है तो फिर आप ऐसे स्टॉक में आप जाओ जहां पे स्विंग्स, वाइड स्विंग्स, जितने ज़्यादा वाइड स्विंग बने उतना ज़्यादा पैसा। सिंपल याद रखिए, जितना ज़्यादा स्विंग उतना ज़्यादा पैसा। ऑलराइट, जितना छोटा स्विंग उतना कम पैसा। ऑलराइट, तो इमोशन के ऊपर कंट्रोल है तो वाइड स्विंग में आप जाओ, इमोशन के ऊपर कंट्रोल नहीं है तो ग्रोथ वाले स्टॉक में जाओ। Can this be a you know script selection criteria? Can this be a script selection method? Just write Bulbon in a comment section. Alright, क्या ये एक सिंपल तरीके से हम एक बड़े आराम से बड़े अच्छे तरीके से स्क्रिप्ट सिलेक्शन कर सकते हैं या नहीं? Please help me in a comment section by saying Bulbon. Alright, yes I know, alright, wonderful. आपका जवाब मैं जानता हूँ बिकॉज जितने लोगों को मैं जानता हूँ, this is this is the I would say real thing, emotion, सबसे ज़्यादा इमोशन। ऑलराइट, तो यहाँ पे अगर आप एक ऐसे ट्रेडर हैं जो इसको, अगर आप ये आईटी के जो स्विंग्स हैं अगर आप इसको खेल पाए तो you will make a good money, you will definitely make a good money, बहुत अच्छा पैसा बनाओगे। ऑलराइट, लेकिन, लेकिन अगर आप ये नहीं इसको एनकैश कर पाते तो फिर आपको ऐसे स्टॉक में जाना पड़ेगा। तो देखो अभी आपको क्लियर हो गया। सबसे पहले अगर आपका, जैसे आप लोगों ने यहाँ पे लिखा कि इमोशन आपको परेशान करता है, ऑलराइट, तो अगर आपके इमोशन अगर आपको परेशान करते हैं then I insist all of you look something which is called FMCG. Alright, FMCG को देखो, ओके, एफएमसीजी के जितने स्टॉक हैं, एफएमसीजी में one of the best stock है आपका Marico, second one of the best stock है दैट इज योर डाबर, फिर आपका ब्रिटानिया, ओके, फिर आपका क्या हो गया नेस्ले। नेस्ले थोड़ा सा महंगा स्टॉक है but this are the stock, आप उसको देख सकते हो। ऑलराइट, आप यहाँ पे गोदरेज सीपी को भी देख सकते हो, even I like Godrej CP, very beautiful stock. Alright, तो ये एफएमसीजी के स्टॉक हैं, जब भी ये स्टॉक अच्छे लेवल के मिले, अच्छे प्राइस के ऊपर मिले तो आप उसको इनकैश कर सकते हो। Alright, great, take my thumbs up, wonderful. तो कंसिस्टेंट रिटर्न हमको किसने दिया? कंसिस्टेंट रिटर्न हमको दिया आपके एफएमसीजी ने। सबसे ज़्यादा रिटर्न हमको किसने दिया? आईटी ने दिया। अगर मेरे इमोशन मुझे परेशान करते हैं तो मुझे एफएमसीजी के अंदर मुझे जाना है। अगर मैं, अ, इमोशन को मैं बाईपास कर सकता हूँ या मेरे पास वो स्ट्रेटजी है जिससे इमोशन मुझे परेशान ना करे, then you have to look forward for IT. Alright, just write Bulbon in a comment section. अगर यहाँ तक जो मैंने बताया इससे अगर आपको एक बड़ा पिक्चर अगर आपका क्लियर हो रहा है फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स 2024 में स्क्रिप्ट सिलेक्शन अगर आपका सिंपल हो जाएगा, ये अगर आपको लगता है then just write Bulbon in a comment section.
Sir how to check the performance performing gain sector, जैसे मैंने अभी किया, सिंपल आप चार्ट कंपेयर करो निफ्टी के साथ, आप उस सेक्टर का चार्ट को लगाओ और देखो यहाँ पे अगर आप इसी चार्ट को देखोगे तो ये, ये जो कैंडल स्टिक है ये क्या है, ये कैंडल स्टिक आपका निफ्टी है, ऑलराइट, और ये जो है ये आपके सेक्टर है। आप यहाँ पे सेक्टर भी लगा सकते हो, आप यहाँ पे स्टॉक भी लगा सकते हो, आप जो चाहे आप इसको लगा सकते हो। तो ये लगा के देखना, सिंपल कंपैरिजन ही तो करना है हमें, और क्या करना है, alright, and we are good in comparison, alright. ये चार्ट के ऊपर दिख रहा है ना, देखो कैंडल स्टिक नीचे है, इसका मतलब ऑब्वियसली इसने कम रिटर्न दिया। ये जो मेरी लाइन है ये ऊपर है, इसका मतलब इसने ऑब्वियसली अच्छा रिटर्न दिया। अब और एक एग्जाम्पल से समझते हैं, ऑलराइट। ये मान लीजिए कि मेरा मेटल मैंने कर दिया, ऑलराइट। अब देखो ये मेरा हो गया क्या, ये मेरा हो गया निफ्टी, यहाँ पे मेरा क्या हो गया, यहाँ पे आ गया मेरा मेटल, यहाँ पे मेरा क्या हो गया, यहाँ पे आ गया आईटी। इसका मतलब निफ्टी से अंडर परफॉर्म कौन कर रहा है, मेटल। निफ्टी से अच्छा परफॉर्म कौन कर रहा है, आईटी। निफ्टी मेरा क्या है, मेजर इंडेक्स, तो ये मेरा एक बेंचमार्क इंडेक्स है, ये मेरा पिवट इंडेक्स है, alright, simple as that, nothing to worry about. आप आराम से इसको कर सकते हो। मैं फिर से मैं कहता हूँ, मुझे, मैं बहुत सारे लोगों से जब मैं बात करता हूँ, जब मैं डिस्कशन करता हूँ, बहुत सारे लोगों के जब मैं क्वेश्चंस में लेता हूँ, तो मुझे एक क्वेश्चन हमेशा आता है कि सर, अ, यू नो कोई ऐसी स्ट्रैटेजी बताओ, कुछ ऐसा बताओ, कुछ मतलब एकदम फाड़ू हो जाए, alright. So you have to understand that the real power is in the correct knowledge, alright. यहाँ पे कोई रॉकेट साइंस नहीं है। stock market में हम कोई केमिकल, केमिकल फार्मूला बनाने के लिए नहीं बैठे। stock market के अंदर कुछ ऐसी कोई ऐस, ऐसी कोई सीक्रेट बुक या सीक्रेट डायरी नहीं है। All you need is right knowledge. Knowledge नहीं, नॉलेज तो भरा पड़ा है दुनिया में। We just need a right knowledge. What will be the right knowledge? वो नॉलेज जो मुझे मेरे गोल तक लेके जाए, ऑलराइट। सो अगर आप में से कोई भी ऐसा व्यक्ति है जिसका गोल wealth क्रिएशन है, ऑलराइट, जिसको बड़ा पैसा बनाना है, जिसको ट्रेडिंग नहीं करना, जिसको बड़ा पैसा बनाना है, ट्रेडिंग करना है तो नंबर ऑफ trades कम करें, इंट्राडे ट्रेड नहीं, बड़े ट्रेड। मतलब अगर आप भी मेरे जैसे हो, जैसे मेरा क्या है, जब भी मैं, मैं ट्रेड लेता हूँ, मेरा सिंपल है कि अगर मुझे मेरे ट्रेड में ऑलराइट पच्चीस पचास हज़ार रुपये पर ट्रेड का, फ्यूचर की मैं बात कर रहा हूँ, अगर मैं फ्यूचर में ट्रेड कर रहा हूँ, मुझे पचास हज़ार रुपये अगर ना मिले, मतलब इतना प्रॉफिट ना मिले, तो मैं वो ट्रेड में नहीं लेता, मैं छोड़ देता हूँ उस ट्रेड को। मुझे ट्रेड लेना, अगर मैं लूँगा तो मुझे बड़ा प्रॉफिट चाहिए, मैं तभी लूँगा, अदरवाइज मैं नहीं लूँगा। तो अगर आप भी इस तरीके से सोचते हैं, अगर आप भी इस तरीके से विचार रखते हैं, एंड अगर आप मान लीजिए एक ऐसे ट्रेडर हैं कि जिनका कैपिटल इज सफिशिएंट, ऑलराइट, देन एक काम कर दीजिए। रिसेंटली हमने बहुत सारी सर्विसेज हमने शुरू की हैं जो कि फ्री भी हैं एंड कुछ उसमें प्रीमियम भी हैं, ऑलराइट। तो आप ज्वाइन लिख के आपका जो कैपिटल है, ऑलराइट, जितना पैसा अभी आपके पास है, ये लिख के आप हमें व्हाट्सएप में मैसेज कर दीजिए। अब ये करने से फ़ायदा क्या होगा, जो मेरी टीम है, ऑलराइट, ये आपके कैपिटल के बेस ऊपर, आपके गोल के बेस के ऊपर आपको प्रॉपर गाइड करेंगे, आपको बताएंगे कि आपको क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए और हमारे पास कौन से कौन से मेथड अवेलेबल हैं। फ्री वाले भी बताएंगे, पेड वाले भी बताएंगे। तो आपका जो कैपिटल है, मान लीजिए कि भाई मेरा जो कैपिटल है लेट्स से एक लाख बीस हज़ार रुपये, तो मैंने मैसेज कर दिया ज्वाइन एक लाख बीस हज़ार, इसको व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज भेजना है। हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है which is eight one four one eight three eight two double four, मुझे सिंपली ये मैसेज भेजना है। Alright, so just send this message and you will get all the informations from our executive, और वो आपको आपके फाइनेंशियल प्लानिंग में, आपके जो गोल हैं उसको अचीव करने में हम कितना योगदान दे सकते हैं, हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, ये आपको बताएंगे। और उसमें से फ्री वाले मेथड भी बताएंगे, और अगर आपको प्रीमियम सर्विस लेना है तो वो दोनों मेथड आपके साथ शेयर किए जाएंगे। कमिंग बैक, तो हमने यहाँ पे क्या देखा, टॉप टू बॉटम में पहले मेजर इंडेक्स, ऑलराइट, मेजर इंडेक्स के बिना सारी चीज़ें बेकार हैं। फिर हमने क्या देखा, सेक्टर इंडेक्स। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट आपका होना चाहिए कि भाई हर एक सेक्टर का आपके पास पांच स्टॉक आपके होने चाहिए, और वो पांच स्टॉक में से कौन सा डिस्काउंट दे रहा है, कौन सा ब्रेकआउट में है, वो भी आपको जानना चाहिए। तो वो यहाँ पे अभी हम करते हैं। अभी पहले हम यहाँ पे मेटल देखते हैं, सॉरी आईटी देखते हैं। अब आईटी के अंदर कुछ जो स्टॉक है वो मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। जैसे सबसे पहला जो स्टॉक है वो है मेरा टीसीएस, उसके बाद अगला जो स्टॉक है वो है मेरा इन्फोसिस, ऑलराइट। अब उसके बाद फिर विप्रो, ऑलराइट, फिर उसके बाद take Mahindra, alright, and last आपका माइंडट्री। ये माइंडट्री का नाम चेंज हो गया ना, एल टी I am, okay. तो ये मैंने पांच स्टॉक मैंने लगा के देख लीजिए, देख लिए। अभी ये मेरा आईटी कहाँ पे है, ये रहा, ओके। तो देखो ये जो मेरा ये वाला जो है ना, ये है मेरा आईटी का इंडेक्स। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे कुछ स्टॉक ऐसे हैं कि जिसने आउट परफॉर्मेंस यहाँ पे दिया है। सो, जैसे ये है, ये है मेरा टीसीएस। फिर ये जो, ये जो स्काई ब्लू वाला है that is my Tech Mahindra, alright. फिर ये वाला जो स्टॉक है ये है मेरा एल टी I am, यानी ये एल एन टी का आपका माइंडट्री, ऑलराइट। फिर ये वाला जो है ना जिसने कम रिटर्न दिया है, if I am not wrong this is the Infy, ये इन्फी है। फिर ये जो येलो वाला है this is the Wipro, alright. Wipro एक ऐसा है, विप्रो एक समय में हम सभी लोग कहते थे विप्रो विप्रो विप्रो, विप्रो यानी क्या, डिविडेंड वाला स्टॉक, रिटर्न देने वाला स्टॉक, ऑलराइट। लेकिन देखो हमारा जो नॉलेज है वो यहाँ पे आके फिनिश हो जाता है, क्योंकि हमें पता चलता है कि विप्रो नो डाउट एक अच्छा स्टॉक है, ऑलराइट, इसने अभी भी रिटर्न दिया है, ऐसा नहीं है इसने रिटर्न नहीं दिया, बट जितना रिटर्न विप्रो ने दिया उससे कई गुना ज़्यादा जो रिटर्न है ये मुझे टेक महिंद्रा ने दिया, ऑलराइट। फिर ये माइंडट्री ने दिया, ऑलराइट। सो नाउ अब आपको पता चल गया क्या, आपको स्टॉक पता चले, एक टेक महिंद्रा आपको पता चला, दूसरा आपको माइंडट्री आपको पता चला, ऑलराइट।
अब देखो यहाँ पे एनालिसिस और ज़्यादा हो जाता है और आसान हो जाता है, तो ये सारा अभी मैं निकाल देता हूँ। अभी हम फोकस करेंगे सिर्फ दो स्टॉक के ऊपर। ओके, आईटी को भी अभी हम साइड में रख दें। Now when you know that your number one priority is Tech Mahindra, तो जब भी स्टॉक के अंदर गिरावट आती है, जैसे ये गिरावट यहाँ पे आई, ऑलराइट, अब मैं अभी कुछ समय के लिए मैं ये माइंड ट्री को भी हटा देता हूँ, राइट, सिंपल कंपैरिजन। तो यहाँ पे I know that कि ये है मेरा कौन सा स्टॉक, एक मिनट मैंने किसको हटा दिया, ओके, सो मैंने टेक महिंद्रा को नहीं हटाना था, मैंने टेक महिंद्रा को हटा दिया। तो टेक महिंद्रा जब यहाँ पे ये गिर रहा था तो मैं जानता हूँ कि ये वाला एक मेरा एक इंपॉर्टेंट लेवल है और ये वाला एक मेरा इंपॉर्टेंट लेवल है। ऑलराइट, ये दोनों लेवल मेरे बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि स्टॉक ने जो गिरावट दी उसके बाद यहाँ पे आपके पहले सपोर्ट को टच किया और ये जो है ये आपका दूसरा सपोर्ट हो सकता था लेकिन उसको टच नहीं किया। तो this would be your buying area, simple as that, simple as that, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। और ये जो गिरावट है ना, ये वाली, दिस गिरावट is a more than approximately thirty percent if I am not wrong, तीस प्रतिशत से ज़्यादा गिरावट आई है। तो एक ऐसा स्टॉक जो कि टॉप परफॉर्मिंग है, ऑलराइट, सेक्टर का लीडर है, इंडेक्स के अंदर जिसका वेटेज भी है, कम या ज़्यादा लेकिन वेटेज भी है, ऑलराइट, ऑलरेडी मल्टी बैगर है, ऑलराइट, अब इवन आफ्टर द फॉल 770% का इसने रिटर्न दिया है 2012 से लेके अब तक, यानी ये रिटर्न कम नहीं होता my dear friends. Alright, dividend की तो मैं बात ही नहीं कर रहा, कॉर्पोरेट एक्शंस जो हुए उसकी तो मैं बात ही नहीं कर रहा। तो when you know that the stock is good, alright, all you need to do is wait for the right opportunity, simple as that. Alright, just write Bulbon in a comment section अगर आपको लगता है कि यस ये जो वाला मेथड है। ऑलराइट, अब यहाँ पे तो लाइन चार्ट ही आपको देखना है, यहाँ पे तो ना कोई इंडिकेटर लगाना है ना कोई ऑसिलेटर लगाना है। सिंपली मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे लाइन चार्ट मैंने ड्रॉ किया, लाइन चार्ट के ऊपर मैंने लेवल ड्रॉ किए। अब क्योंकि यहाँ पे ये प्राइमरी एक कंसोलिडेशन था तो मैंने पूरा एक कंसोलिडेशन का जोन ले लिया। यहाँ पे मेरे पास एक वन सिंपल रेजिस्टेंस था तो मैंने वो ले लिया। अब यहाँ पे भी मैं इस रेजिस्टेंस को एक सिंपल लाइन में ले सकता हूँ। ऑलराइट, तो जैसा जैसा लेवल, जैसे आप देख सकते हो कि यहाँ पे भी एक जोन था, इस जोन के पास भी रुका ना, वेट तो किया ना इसने, तो आप ये कर सकते हो कि भाई अभी मेरे पास लेट्स से आप यहाँ पे एनालिसिस कर रहे हो, मान लीजिए this is my C M P, alright, और आपके पास तीन इंपॉर्टेंट लेवल हैं, पहला ये, ये वाला लेवल, फिर ये वाला लेवल, फिर यहाँ पे ये तीसरा लेवल और ये आपका चौथा लेवल। ऑलराइट, आप डिवाइड करो कि भाई ये वाला जो लेवल ये तो काफ़ी नज़दीक है, चलो एक काम करते हैं, अगर मेरे पास सौ रुपये हैं तो सौ रुपये में से बीस रुपये मैं यहाँ पे मैं लगा दूँ। ऑलराइट, फिर आप बोलोगे अरे यार ये लेवल तो बहुत गजब है, इसको मिस नहीं करना चाहिए, तो एक काम करते हैं तीस रुपये यहाँ पे लगा देते हैं।
ऑलराइट, फिर आप बोलते हो कि हाँ ये लेवल और ये लेवल भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये जो इंपॉर्टेंट लेवल है ना ये है तो बहुत नज़दीक। ऑलराइट, मैंने ऑलरेडी यहाँ पे बाई किया, फिर मैं नीचे बाई करूँ तो कैसे, तो इसको बीस रुपये दे दो, और ये वाला जो लेवल है इसको आखिरी कितना आपका बचा, चार पाँच छः सात, तीस रुपया बचा। यहाँ पे आए तो मैं सारा पैसा मैं इन्वेस्ट कर दूंगा। Alright, so by this way you can make a plan. और जब आपका यहाँ पे प्लान आपका बन गया, ऑलराइट, अब आपके पास देखो कौन सी कौन सी चीज़ें रेडी हैं। आपके पास आपका जो स्टॉक है वो रेडी है, आपको जहाँ जहाँ पे बाई करना है वो रेडी है, आपको कौन सी कौन सी क्वांटिटी बाई करनी है वो भी रेडी है। आपको जब सब कुछ पता है तो आप सिंपली आप जीटीटी ऑर्डर डाल के छोड़ क्यों नहीं देते? आपको क्यों मेहनत करनी है, आपको क्यों रोज चार्ट देखना है, आपको क्यों रोज एनालिसिस करना है, आपको क्यों रोज प्रैक्टिस करना है, आपको क्यों रोज इंडिकेटर देखना है, आपको क्यों रोज न्यूज़ देखना है, आपको वो सब करना ही क्यों है? This is the method of earning a passive income. बिना मेहनत का पैसा, ये जो मेथड मैंने बताया ये बिना मेहनत का पैसा। तो अभी जो मैंने आपको लॉन्ग टर्म के अंदर एक अच्छे स्टॉक में स्क्रिप्ट सिलेक्शन मैंने बताया, एंट्री एग्जिट के क्राइटेरिया मैंने बताए, मैंने आपकी पोजिशनिंग भी मैंने बताई। अगर ये आपको लगता है that this is yes good, तो एक काम करिए, एल टी स्पेस आप इस स्ट्रैटेजी को जो अभी मैंने बताया इसको एक से दस में कितने नंबर देंगे, please write in a comment section quickly. I request all of you quickly. And अगर आपको लगता है the information which is I am giving right now it is helping you, it is useful, it is practical and it is worth to try, just like the session and हो सके तो इसको शेयर करना मत भूलिएगा। ऑलराइट एवरीवन, एल टी यानी ये जो लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग का जो हमने फॉर्मूला बताया इसको आप एक से दस में कितने नंबर देंगे फटाफट से कमेंट करो। ऑलराइट, मैंने यहाँ पे पूरा की पूरा आपके सामने ही मैंने किया है ना, कुछ मैंने छुपाया तो नहीं, पूरी स्ट्रैटेजी मैंने बताई। राइट, वंडरफुल। चलो meanwhile if you have any questions आप अपने जो सवाल है आप पूछ सकते हो। नवीन दास जी ने एक लिखा, इतनी खराब स्ट्रैटेजी मैंने आपको बताई, इतनी खराब स्ट्रैटेजी थी कि आपने एक दे दिया। अच्छा दस दे रहे हैं, ओके ओके बढ़िया। ओके डॉक्टर उदय लिख रहे हैं बिलबॉन, thank you. Kanhaiya Lal ji F M C G auto, ठीक है। देखो even auto is very good, auto is also very good. Okay Mehul ji you are also giving ten, great. Take my thumbs up to all of you. आप सभी लोगों ने जो कमेंट किया, आंसर किया, और उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। I insist all of you, इस तरीके से आपको देखना चाहिए, कंपैरिजन करना चाहिए। अच्छा क्यों ऐसा होता है कि जो मेरा पोर्टफोलियो है यही रिटर्न नहीं दे रहा, दूसरे जो पोर्टफोलियो है सबके वो तो रिटर्न दे रहे हैं, लेकिन मेरे पोर्टफोलियो में ही मुझे पैसा नहीं मिल रहा। उसका आंसर है ये। ऑलराइट, हमें टॉप टू बॉटम एनालिसिस करना पड़ेगा। This top to bottom analysis should be your weekly homework. हर हफ्ते आपको ये होमवर्क तो करना ही चाहिए। वीकली होमवर्क अगर आपने ये कर लिया, trust me you can make beautiful money. Alright, अच्छा वीकली होमवर्क के ऊपर क्या आप चाहते हो कि एक सेशन में करूँ? ऑलराइट, वीकली में क्या देखना चाहिए, वीकली होमवर्क में क्या करना चाहिए, इसके ऊपर क्या आप चाहते हो कि मैं एक सेशन में करूँ? Just write W H. Weekly homework के ऊपर अगर आप चाहते हो कि एक आपको फ्रेमवर्क मिले, ऑलराइट, तो just write W H in a comment section. Sir आप इसे डाउनलोड में रखिए। अब मैंने तो ऐसा कोई ऑप्शन मैंने बंद नहीं रखा, तो ये डाउनलोड तो मेरे हिसाब से हो ही जाएगा। क्यों नहीं होगा मैं नहीं जानता, लेकिन मैंने कोई ऐसा डिसेबल करके यूट्यूब में नहीं रखा कि ये डाउनलोड ना हो पाए। तो विशाल जी आप ट्राई करो, डाउनलोड तो होना ही चाहिए। अ, नहीं हुआ तो will see what we can do. Alright, great. So session को लाइक कर सकते हैं। अब तक आप में से बहुत कम लोगों ने लाइक किया है, तो ज़्यादा लाइक करेंगे तो थोड़ी सी मुझे भी खुशी महसूस होगी। ऑलराइट, तो अभी हमने यहाँ पे IT में देखा, ऐसा ही आपको कुछ होमवर्क आपको करना है। ये सेम होमवर्क आपको करना है इन एफएमसीजी, क्योंकि एफएमसीजी एक ऐसा सेक्टर है जो कंसिस्टेंट रिटर्न देने वाला सेक्टर है। ऑलराइट, तो ऑलराइट डब्ल्यू एच बहुत सारे लोग लिख रहे हैं, क्या बात है। ओके चलो, तो एक वीकली होमवर्क का मैं पूरा एक फ्रेमवर्क बना के I am going to share with all of you. तो वीकली होमवर्क क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, कौन सी कौन सी चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए, इसके ऊपर एक यूट्यूब का लेक्चर मैं बना दूंगा। ऑलराइट, अब यूट्यूब का लेक्चर बनाने की जिम्मेदारी मेरी। ऑलराइट, इसको देख के, इसको लाइक करके उसको शेयर करने की जिम्मेदारी आपकी। Alright, is it a deal? Just write deal in a comment section. Alright everyone, is it a deal? तो हमने यहाँ पे टॉप टू बॉटम जो है वो हमने किया, हमने यहाँ पे केस स्टडी भी हमने यहाँ पे लिया, मैंने आपको स्टॉक भी मैंने आपको बताए, और हाँ इसके ऊपर एक यूट्यूब के अंदर मैंने ऑलरेडी एक लेक्चर किया है टॉप टू बॉटम के ऊपर। तो अगर आप लोग वो टॉप टू बॉटम वाला सेशन अगर आप चाहते हो तो व्हाट्सएप में T to B, T to B लिख के व्हाट्सएप में आप ये मैसेज भेज दीजिए टी टू बी, जिससे हम आपको, अ, इस सेशन के बाद मेरी जो टीम है वो आपको आज या कल, ऑलराइट, अगले एक या दो दिन के अंदर टी टू बी ये जो, अ, सेशन जो हमारा था उसकी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर देंगे, जिससे आप इसका इस्तेमाल कर सको और आप प्रॉपर इसका केस स्टडी के साथ और डिटेल में आप सीख सको। ऑलराइट, तो लॉन्ग टर्म के अंदर द सेकेंड, देखो अभी हमने देखो टॉप टू बॉटम जो अभी हमने किया ना, ऑलराइट, उसमें क्या है, थोड़ा सा मैनुअल वर्क है। आप पहले सेक्टर लगाओ, फिर स्टॉक लगाओ, फिर ये लगाओ, फिर वो लगाओ। ऑलराइट, इसमें कहीं ना कहीं एक दिक्कत हमें यहाँ पे आ सकती है। देखो, आप गलती किस चीज़ में नहीं करोगे, आप गलती मेजर इंडेक्स के अंदर आप नहीं करोगे, ऑलराइट। दूसरी, आप सेक्टर इंडेक्स में भी गलती नहीं करोगे, आप यहाँ पे जो टॉप पाँच स्टॉक है उसमें भी गलती नहीं करोगे। आप उसमें से टॉप फाइव में से जो टॉप स्टॉक निकालोगे एक वाला, उसमें भी गलती नहीं करोगे। अब एक गलती जो हमारी हो सकती है ना, वो गलती होगी एंट्री में, ऑलराइट। क्योंकि ये जो टॉप टू बॉटम एनालिसिस वाला जो अप्रोच है, इसमें ये क्या है, ये एक स्लो मेथड है, ऑलराइट। एंड क्योंकि ये लॉन्ग टर्म मेथड है, पूरे साल भर में इन अ एंटायर ईयर आपको एक या दो बार ही मौका मिलेगा, ऑलराइट। तो यहाँ पे दूसरा मौका नहीं मिलता। ये ये वाला जो मेथड है, इसमें प्रॉब्लम क्या है, दूसरा आपको नहीं मिलेगा, मौका नहीं मिलेगा। आपके पास एक ही मौका होगा और एक ही मौके में जब भी वो मौका आए आपको उसको फटाफट से पकड़ लेना होगा। बट देखा गया है कि रिटेलर एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसके अंदर पेशेंस की कमी है। तो हम क्या करें, तो ये जो स्टॉक आपने निकाला है, ऑलराइट, ये स्टॉक आपने ऑलरेडी निकाल लिया, इसके अंदर आप एक सिंपल स्ट्रेटेजी लगा दो एक्सएमए में, ऑलराइट। अब देखो, ये जो टॉप टू बॉटम वाला जो अप्रोच है, ये आपको स्टॉक देगा लॉन्ग टर्म के लिए, बट ये जो एक्सएमए है, ये आपके जो स्विंग्स हैं, ऑलराइट, जो मेजर आपके जो स्विंग्स बनेंगे, उस स्विंग के रिवर्सल को कैच करने का काम आपका एक्सएमए करेगा, ऑलराइट। तो आप इसको इंटरलिंक अगर आप चाहो तो आप इसको कर सकते हो। तो what we are going to do in XMA, तो हमने ग्रोथ वाले स्टॉक, अब जैसे मान लीजिए टॉप टू बॉटम में से हमने मान लीजिए कि पांच सेक्टर, ऑलराइट, जो पांच हमने सेक्टर थे उस पांच सेक्टर में से पांच हमने स्टॉक निकाले, ऑलराइट। अब ये पांच स्टॉक हमारे ग्रोथ वाले स्टॉक यहाँ पे हो गए। ये नेचुरली देखो टॉप टू बॉटम में ग्रोथ वाले स्टॉक ही मिलेंगे, नॉन ग्रोथ वाले स्टॉक आपको नहीं मिलेंगे, आपको मिलेंगे ही नहीं, ऑलराइट, अगर आपने सही तरीके से टॉप टू बॉटम एनालिसिस किया है। अब आपको ये जो ग्रोथ वाले स्टॉक मिल गए, अब उसका जो मेजर ट्रेंड है उसके ऊपर फोकस करो। अब ग्रोथ वाले स्टॉक हैं तो आपका मेजर ट्रेंड क्या होगा, बुलिश, ऑलराइट, आपका व्यू क्या हो गया, बुलिश। टेक महिंद्रा ऊपर से बेचने के बारे में नहीं सोच रहे, हम नीचे से बाई करने के बारे में सोच रहे हैं। तो आपको सिर्फ एक ही चीज़ के ऊपर फोकस करना है, वो है लॉन्ग पोजीशन, राइट। अब यहाँ पे आपको ये पांच स्टॉक यहाँ पे आपको जो मिले हैं उसमें आपको ये देखना है कि ये पांच स्टॉक में से कौन सा ऐसा जो स्टॉक है ये मुझे सबसे ज़्यादा डिस्काउंट दे रहा है, ऑलराइट। ये डिस्काउंट आपको जो सबसे ज़्यादा दे, ऑलराइट, उसके ऊपर काम करना है। अब याद रखिए ये जो ग्रोथ वाले पांच स्टॉक हैं, ऑलराइट, ये या तो अपने स्विंग हाई से या तो ये अपने लाइफ टाइम हाई से जब तक नौ प्रतिशत की गिरावट ना दे दे तब तक एक्यूमुलेशन मत करिएगा। Are you getting my point?
अगर ये जो स्टॉक है ये अपने लाइफ टाइम हाई से 9% की गिरावट ना दे तब तक एक्यूमुलेट नहीं करेगा। ऑलराइट, चलो टेक महिंद्रा में इसका, क्योंकि टेक महिंद्रा अभी हम देख रहे हैं तो टेक महिंद्रा में जाके ही हम इसका एनालिसिस करते हैं। So let me just open a Tech Mahindra. Time frame कौन सा, डेली। ऑलराइट, तो देखो यहाँ पे इस जगह पे एक्सएमए ने बाई इंडिकेटर दिया। ऑलराइट, अब मुझे ये देखना है कि क्या इसके पहले टेक महिंद्रा ने 9% की गिरावट दी थी, तो आंसर इज यस। इस जगह पे टेक महिंद्रा ने eight, sixteen point eight one percent का फॉल रजिस्टर कराया था, तो थम्स अप। ऑलराइट, आई बात समझ में कि जब भी आप एक्यूमुलेट करना चाहते हो, देखो आपने यहाँ पे क्या निकाले, आपने यहाँ पे बेस्ड ऑन दिस आपने यहाँ पे 5 स्टॉक आपने निकाले। अब वो 5 स्टॉक में से सारे के सारे जो स्टॉक है इसमें हम एक ही चीज़ सोच रहे हैं कि भाई अगर मैं कोई ट्रेड में लूँगा तो वो मैं बाई वाला लूँगा। अब ये जो बाई वाला है आप सोचोगे कि भाई मैं इक्विटी में ही ले सकता हूँ, तो आप इसको फ्यूचर में भी आप इसको ले सकते हो टारगेट के साथ। अगर आप प्ले करना चाहते हो आप फ्यूचर में आप जा सकते हो। अब ये बाई आप देखो पहले स्टॉक, फिर आपने देखा कि मैं क्या ट्रेड लूँगा बाई। अब अगली चीज़ आपको क्या चाहिए कि भाई बाई मैं कब करूं, तो भाई बाई मैं तब करूंगा जब एक्सएमए मुझे बाई का सिग्नल देगा। ऑलराइट, अब इस बाई में मैंने कंडीशन क्या लगा ली कि ये जो बाई है ये मैं तभी करूंगा जब ये लाइफ टाइम हाई से या स्विंग हाई से कम से कम 9% मुझे सस्ता मिले। कम से कम 9% से जितना ज़्यादा मिले उतना तो अच्छा है, लेकिन कम से कम मुझे 9% मुझे सस्ता मिलना चाहिए। Is it clear? Just write clear in a comment section. I request all of you just write clear in a comment section. तो देखो यहाँ पे तो मुझे मिल गया, अब 16% की गिरावट के बाद मिला। इसके पहले का बाई सिग्नल देखते हैं। देखो इसके पहले का सिग्नल आया यहाँ पे। ऑलराइट, अब ये जो सिग्नल है क्या मैं यहाँ पे मैं बाई करूंगा? आंसर इज नो, क्योंकि मुझे 9% की गिरावट पे चाहिए तो 9% तो गिरा नहीं, तो मैं यहाँ पे बाई करूंगा क्या? Answer is no. ऑलराइट, तो चलो मैं गिरावट को मैं देखता हूँ। यहाँ पे देखो इस जगह पे ये वाली एक गिरावट है। देखो यहाँ पे मुझे दो बाई के सिग्नल मिले, एक बाई का सिग्नल यहाँ पे मिला और दूसरा बाई का सिग्नल मुझे यहाँ पे मिला। अब मैं ये देखता हूँ कि ये जो बाई का सिग्नल मुझे मिला, क्या उसके पहले 9% मेरा शेयर गिर गया था क्या? ऑलराइट, ये दोनों। ऑलराइट, तो यहाँ पे जब मैंने यहाँ पे बाई किया तो मेरा जो स्टॉक है वो 27.64% माइनस था। तो मैं यहाँ पे मैं बाई करूँगा, आंसर वुड बी यस। तो मेरा पहला बाई कितने पे हुआ? 1400 पे। फिर यहाँ पे इस जगह पे जो मैंने सेकंड बाई किया, इस जगह पे गिरावट कितनी आई थी? इस जगह पे 33.65% की गिरावट आई थी। तो क्या मेरा 9% का कंडीशन मेरा you know accept हो गया, तो आंसर इज यस। तो फिर मैंने 1190 राउंड फिगर 1190 पे मैं फिर से मैं बाय करूँगा। ऑलराइट, तो इस तरीके से एक्यूमुलेशन करेंगे। ऑलराइट, तो इस तरीके से आपका एवरेज भी हो गया, एक्यूमुलेशन भी हो गया, and overall when I know that this stock is very very much good, alright, तो मुझे रिटर्न जो है इस स्टॉक के अंदर आज नहीं तो कल मुझे मिलना ही है। ऑलराइट, तो इस तरीके से आप स्टॉक सिलेक्शन कर सकते हैं। अब आप बोलोगे सर आपने बोला कि भाई यहाँ पे बाई करो, आपने बोला यहाँ पे बाई करो, अब ये जो स्टॉक है ये कंसोलिडेशन में आ गया तो क्या करें? आपको याद रखना पड़ेगा कि आपका गोल क्या है। आपका गोल है लॉन्ग टर्म, आपका गोल क्या है, ग्रोथ वाले जो स्टॉक है, ऑलराइट, इसको डिस्काउंट के अंदर बाई करने का आपका गोल है। लॉन्ग टर्म आपका अप्रोच किसे कहते हैं? Anything which is greater than one year. Alright, तो एक साल से ज़्यादा अगर आपने स्टॉक, अच्छा यहाँ पे हम बाई नहीं करेंगे, तीसरा बाई जो है वो हमने यहाँ पे किया जो कि ये 1200 का प्राइस है। तो देखते हैं तीनों बाई हमने कहाँ पे किए। पहले 1400 पे हमने पहला बाई किया, फिर दूसरा बाई मैंने कहाँ पे किया, तकरीबन 1200 पे मैंने दूसरा बाई किया, आ, हाँ, और तीसरा बाई भी जो है अप्रॉक्सीमेटली मैंने 1200 पे किया। तो नाउ मेरा जो स्टॉक है उसका weighted average would be very much close to 1200। अब यहाँ से स्टॉक मेरा ऊपर तो जाना ही जाना है। ऑलराइट, अब जैसे ही ऊपर जाएगा तो I will make money. Now यहाँ पे कौन सी कौन सी चीज़ें हमारी क्लियर हुई? सबसे पहले हमने ग्रोथ वाले 5 स्टॉक हमने निकाले, उसके बाद जो हमारा ट्रेड है वो मुझे एंट्री ही करना है, ये भी मेरा क्लियर हो गया। फिर उसके बाद एंट्री है, इसके मैंने फिल्टर भी मैंने लगा दिए। ऑलराइट, फिल्टर मेरा क्या 9% का लगा दिया। मेरा जो व्यू है ये भी मैं जानता हूँ कि ये जो मेरा व्यू है ये लॉन्ग टर्म है। Now it's time for exit. Alright, मेरा टाइम अभी एग्जिट का है। तो अब मैं ऐसा क्या करूं कि जिससे मुझे मेरा एग्जिट पता चले? तो बहुत ही सिंपल है, आपका जो टारगेट है वो आपका टारगेट क्या होना चाहिए कि आपने जहां पे बाई किया, ऑलराइट, वहां से जो आपका एवरेज प्राइस निकल के आता है, ऑलराइट, जो आपका एवरेज प्राइस निकल के आता है उस एवरेज प्राइस के ऊपर 12% पे आप 50% प्रॉफिट बुक करोगे एंड लाइफ टाइम हाई के ऊपर 12% जाने पे अगले 50% आप बुक कर लोगे, आपका काम हो गया फिनिश। ऑलराइट, एंट्री हो गया, एग्जिट हो गया, टारगेट सेट करना हो गया, स्क्रिप्ट सिलेक्शन हो गया, कंडीशन हो गया, सब कुछ हो गया। तो ये सारी चीज़ें आज इस सेशन के अंदर अभी मैंने आपको बता दी। Is it clear to you? Just write clear in a comment section. अच्छा एक काम करो, क्लियर मत लिखो। ये जो स्ट्रैटेजी है, ये जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया, इसको 1 से 10 में आप कितने नंबर दोगे, please help me in a comment section.
ओके, अभी मैं आपको परफॉर्मेंस में बताऊंगा, wait, alright, just do it. आज के इस सेशन को, इस स्ट्रैटेजी को आप 1 से 10 में कितने नंबर दोगे? Please help me in comment section, फटाफट से, quickly quickly quickly. Alright, wait नहीं करना है, इंतज़ार नहीं करना है, फटाफट से आंसर करो। तुलजा राम जी लिखते हैं auto FMCG great. Okay, एक बार फिर से लगा के बता दो कि कौन सी साइड में जाके कहाँ पे लगा सकते हैं। कन्हैया लाल जी, सेशन को वापस से आप देख लो, रिवाइंड करके देख लो, मैंने प्रॉपर मैंने सब कुछ बता दिया, तो आप जैसे ही रिवर्स करके देखोगे आपको फिर से समझ में आ जाएगा। Alright, so I am very happy that a lot of you are giving me 10 for this session. ये जो स्ट्रैटेजी है काफ़ी अच्छी है। नंबर 1, ये मेरी नहीं है, ये सदियों से जो प्रोफेशनल ट्रेडर हैं इसका इस्तेमाल करते हुए आए हैं। इस स्ट्रैटेजी से पैसा बनाना, व्यू बनाना, स्क्रिप्ट सिलेक्शन करना, एंट्री एग्जिट का क्राइटेरिया डिफाइन करना, ये बड़ा आसान हो जाता है। ये मैं नहीं कह रहा, ये सदियों से लोगों ने ऑलरेडी किया है और ये लोग ऑलरेडी करते हुए आए हैं। राइट, मैं तो सिर्फ आपको आज मैंने एक स्ट्रक्चरल मैनर में मैंने आपको इसको रिप्रेजेंट किया, तो ये स्ट्रैटेजी का क्रेडिट मैं नहीं ले रहा हूँ, मैं आपको सिर्फ इतना बता रहा हूँ एक स्ट्रक्चरल मैनर में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस मैंने आज आपको प्रैक्टिकली करके मैंने बताया। ये लाइव ही रहेगा, ये जो सेम लिंक जो आप देख रहे हो विशाल जी, इसको आप चाहे उतनी बार यूट्यूब पे अवेलेबल ही है, आप जब जितनी बार चाहो आप इसको देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। रिपीट 100 बार करके देखो आपको किसने बना किया विशाल जी। ये जो लिंक आपके पास है, ये सेम लिंक आप चाहे उतनी बार आप देख सकते हो। ऑलराइट, सो मेक श्योर आप नोट्स बनाओ, प्रैक्टिस करो। एंड एक चीज़ आज इस सेशन के बाद जो आपको करनी है वो है कम से कम 5 स्टॉक तो आपको निकालने ही चाहिए। ऑलराइट, हर एक सेक्टर के आप एक एक स्टॉक निकालोगे तो 5 सेक्टर के 5 बेहतरीन स्टॉक आपको मिलेंगे। फिर उस 5 स्टॉक को आप कंपेयर करोगे तो और बेहतरीन आपको रिजल्ट मिलेंगे। आज इस सेशन के अंदर मैंने आपको जो भी बताया ये सारी चीज़ें, एक पीडीएफ जो मैंने अभी ये बनाई है, ये पीडीएफ एंड पिछले सुपर संडे की पीडीएफ बाकी है, मैं जानता हूँ, ये दोनों पीडीएफ मैं एक साथ आपको मैं कंबाइन करके भेजूंगा। उसके लिए आपको व्हाट्सएप में ये जो मैसेज है, ये मैसेज आपको मुझे लिख के भेजना है। ऑलराइट, विच इज़ SS 7124, ये मैसेज आप मुझे करके भेज दीजिए। आ, ये पीडीएफ अभी ये लेक्चर चलेगा अभी आगे, और पिछले संडे का जो सुपर संडे का जो लेक्चर है उसका पीडीएफ वो भी मुझे आपको देना है। तो ये सारे पीडीएफ एक साथ ही I am going to share with all of you. और साथ साथ में देखो, एक सेविंग जो है ना ये करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑलराइट, क्योंकि जो आप सेव करोगे ये जो है ये आपके रिकरिंग investment का एक पार्ट होगा। अगर आप रिकरिंग investment अगर आप करोगे तो हमने एक एसआईपी की स्ट्रैटेजी, ऑलराइट, ये कौन सा एसआईपी है, ये स्टॉक एसआईपी वाला स्ट्रैटेजी है। ये स्टॉक एसआईपी वाला स्ट्रैटेजी, इसके अंदर हमने देखा कि अगर हम एक सौ आठ रुपये ऑन एन एवरेज अगर मैं इसको तेईस साल तक इन्वेस्ट करता, ऑलराइट, एक सौ आठ रुपये ऑन एन एवरेज अगर तेईस साल तक इन्वेस्ट करता तो आज ये जो कैपिटल है ये तकरीबन पचपन लाख रुपए बन जाता। कितना? पचपन लाख। तो अगर आप wealth क्रिएट करना चाहते हैं, अगर आप एक सिस्टमेटिक अप्रोच चाहते हैं, अगर आप एक कैपिटल बिल्ड करना चाहते हैं, अगर आपके स्ट्रेटेजी, आपके गोल, आपके विजन अगर क्लियर हैं, तो I insist all of you एक बार ये वाला जो मेथड है ये आपको अपनाना चाहिए। और ये वाला जो हमारा डी एस आई पी वाली जो सर्विस है, डी एस आई पी वाली service, it is hundred percent free, alright, और ये फ्री फॉर लाइफ है। मतलब ऐसा नहीं है कि मैं आपको अभी एक महीने दो महीने के लिए फ्री कह रहा हूँ, it is free for life. And I insist all of you, कृपा करके इस डी एस आई पी को शुरू करें, रोज के पचास साठ रुपए investment करें बस, ऑलराइट। अब इतना भी आप करोगे तो आपका कैपिटल लाखों में बनेगा। और ये सर्विस अगर आप शुरू करना चाहते हो तो आपको डी एस आई पी लिख के व्हाट्सएप में मैसेज भेजना है। और ये जो डी एस आई पी का जो नंबर है that is different, nine seven two six triple zero eight two six, alright. देखो दोनों नंबर अलग अलग हैं, उसको मिक्स मत करना। पी डी एफ के लिए ये वाला नंबर है और डी एस आई पी शुरू करना है तो ये वाला नंबर है। अल्गो से शुरू होगा, हंड्रेड परसेंट फ्री फॉर लाइफ। आप भी करिए, अपने दोस्तों को भी बोलिए कि आप एस आई पी शुरू करिए। रिटर्न जो है वो बहुत अच्छे हैं, बहुत ज़बरदस्त रिटर्न है। अब यहाँ पे जो stocks हमने निकाले हैं इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने टॉप टू बॉटम ये मैंने कर लिया, स्क्रिप्ट सिलेक्शन ऑलरेडी हमने कर लिया। हमने ऐसे स्टॉक निकाले हैं जो आपको इंडस्ट्री से ज़्यादा रिटर्न आपको दे पाए, ऑलराइट। और ये सारी चीज़ें हमने कर ली हैं। All you need to do is आपको इसका अल्गो शुरू करना है, कोई चार्जेस नहीं है, कोई वन टाइम चार्ज नहीं, कोई मंथली चार्ज नहीं, कोई रिकरिंग चार्ज नहीं। डी एस आई पी वाली जो सर्विस है it is hundred percent free for life. तो I insist all of you, कृपा करके इसे शुरू करें। फ्री की सर्विस है, कोई आपसे एक पैसा भी लेके नहीं जा रहा है। तो फ्री में अगर आपका पोर्टफोलियो बन रहा है, फ्री में investment बन रहा है, फ्री में एक, एक हमारी हैबिट बन रही है कैपिटल बनने की, तो मेरे हिसाब से ये गलत नहीं है। तो आप लोग आए, जुड़े, एंड आप सभी ने मुझे दस दस नंबर दिए, नवीन दास जी, जय सिंह जी, Then we have Purushottam ji, doctor Uday ji, Satish ji, Hemanath ji. Alright, तो आप सभी लोग ऑलराइट इस सेशन में आए, जुड़े, मुझसे मिले, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। I am going to see all of you in the next lecture. इसका सेकंड पार्ट भी होगा एंड मुझे लगता है इसका तीसरा पार्ट भी होगा। ऑलराइट, तो अगले पार्ट में मिले, तब तक के लिए take care of your hard earned money and जय हिंद।